हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूँ। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं bbl के नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होने वाला है मेलबर्न स्टार्स और मेलबर्न रेनेगेड्स इन दोनों टीम्स के बीच में। दोस्तों ये मैच दोपहर को 2:05 PM को स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है डॉकलैंड स्टेडियम मेलबर्न, जिसे मार्वल स्टेडियम भी कहा जाता है। ठीक है, तो डबल हेडर है, दोनों मैचेस सेम वेन्यू पे होने वाले हैं। ये मेलबर्न स्टार्स और मेलबर्न रेनेगेड्स का मैच मेलबर्न में ही देखने को मिलेगा। ठीक है, मेलबर्न स्टार्स के कुछ रिटर्न प्लेयर्स रिटर्न आ चुके हैं, उस पर हम लोग बात करेंगे। आपको बैटिंग ऑर्डर में चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। मेलबर्न रेनेगेड्स की आपको वही टीम देखने को मिलने वाली है। देखो अभी आगे बढ़ने से पहले क्या करोगे, Telegram Channel से जुड़ना, because इतने चेंजेस होते हैं सडनली bbl में कोविड की वजह से कि मॉर्निंग में कुछ अलग न्यूज़ मिल जाती है, दोपहर में कुछ अलग न्यूज़ मिल जाती है। तो उसके सारे अपडेट्स ना आपको Telegram Channel पे मिलते रहते हैं consistently. Plus Twitter sorry kabaddi हम लोग कवर करते हैं, तो कबड्डी की अगर देखोगे तो ग्रैंड लीग की Teams हमने देना स्टार्ट किया है और जो कल ग्रैंड लीग की Teams दी थी उन्होंने अच्छा किया भी था। तो बिल्कुल Telegram Channel से ज्वाइन हो जाओ और जाके पहले सारे रिजल्ट्स चेक कर लो। कल का भी अगर मैच देखोगे आप लोग bbl का मैच, तो उसका रिजल्ट चेक कर लो, तो आप लोग समझ जाओगे कि आप एक अच्छे जगह पे ज्वाइन हो रहे हो। ठीक है, बाकी फाइनल कॉल तो ऑब्वियसली आपका रहेगा। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। अब दोस्तों सिंपल पिच रिपोर्ट की अगर बात करें तो मैक्सिमम अगर देखोगे तो अच्छी बैटिंग विकेट्स देखने को मिलती है, जहाँ पे बैटर्स अच्छा तो करते ही है, बट पेसर्स और स्पिनर्स भी अच्छा कर लेते हैं। पूरे bbl में हम लोगों ने क्या देखा है, फिर ग्राउंड कौन सा भी हो कि बॉलर्स ने ज़्यादा विन करवाया है, बॉलर्स ने मैक्सिमम पॉइंट्स दिए हैं। कुछ बैटर्स ऐसे हैं जिन्होंने बहुत अच्छा किया बट मैक्सिमम बॉलर्स ने ही अच्छा किया है, जिसमें पेसर्स ऑब्वियसली आपको टॉप में दिखेंगे। और यही कुछ ना आप लोग इस मैच में भी लेके चल सकते हो। अब कुछ इस तरीके से इस वेन्यू पे ना पाँच मैचेस हो चुके हैं, प्लस सिक्स्थ मैच भी हो जाएगा, जो मॉर्निंग में एक मैच है, सिक्स्थ मैच इसी वेन्यू पे है और उसके बाद ये मैच होने वाला है। तो टोटल छः मैचेस हो जाएंगे इस मैच से पहले। तो अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे मेलबर्न रेनेगेड्स एडिलेड स्ट्राइकर्स 153, 151, फिर पर्थ स्कॉचर्स ने 206 बना दिए, रेनेगेड्स ने 185 बना दिए, फिर मेलबर्न रेनेगेड्स 151 ही बना पाई और यहाँ पे पर्थ स्कॉचर्स ने इजीली चेस कर लिया। फिर होबार्ट ने 206 बना दिए, मेलबर्न रेनेगेड्स 121 ही बना पाई। फिर सिडनी थंडर ने 209 बना दिए लास्ट मैच में और मेलबर्न रेनेगेड्स 80 ही बना पाई। तो मेलबर्न रेनेगेड्स जितने भी मैचेस खेले, एक्चुअली पाँच मैचेस इस वेन्यू पे खेली है, पाँच में से चार हारी है। फर्स्ट मैच ही जीतने में कामयाब हुई थी, जहाँ पे एडिलेड स्ट्राइकर्स एक्चुअली पूरे टूर्नामेंट में स्ट्रगल कर रही है, उनके सामने ही ये लोग जीते थे। ठीक है, अब दोनों Teams के बीच में ऑलरेडी एक मैच हो चुका है इस सीजन में। मेलबर्न स्टार्स 126 पे ऑल आउट हो गई थी और मेलबर्न रेनेगेड्स ने 129 फिर बना दिए थे। यहाँ पे भी अगर देखोगे तो दोनों आपको नेक टू नेक देखने को मिलने वाले हैं, दोनों वैसे स्ट्रगल कर रहे हैं पूरे टूर्नामेंट में और एक इंटरेस्टिंग मैच आपको देखने को मिलेगा because Melbourne stars के प्लेयर्स रिटर्न आ चुके हैं।
अब दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं मेलबर्न रेनेगेट्स की। तो तीन ही मैचेस ये लोग जीते हैं और अगर देखोगे तो करीबन पाँच मैचेस और ये दो सात मैचेस हार चुके हैं। एक मैच इनका not result रहा था ड्यू टू वेदर। अब प्लेइंग इलेवन की बात करें तो कुछ इस तरीके से इनका 14 प्लेयर्स का स्क्वाड अनाउंस हुआ है, जिसमें जैक प्रेस्टविज रिटर्न आ चुके हैं। पिछले मैच में 13 प्लेयर्स का स्क्वाड था, अब 14 प्लेयर्स का स्क्वाड है। जैक प्रेस्टविज रिटर्न आ चुके हैं। क्या खेलेंगे देखने लायक बनेगा। हो सकता है आपको विल सदरलैंड के जगह पे जैक प्रेस्टविज खेलते हुए दिख जाए, ये चेंज एक्सपेक्टेड है और हो सकता है। अब हुआ क्या है तो जैक फ्रेजर ने पिछले मैच में ओपन किया था विथ एरन फिंच, ज़्यादा कुछ नहीं कर पाए थे, अच्छे लगे थे। वैसे पहले तो इन्होंने नंबर पाँच नंबर छः पे बैटिंग करी थी, कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं कर पाए, बट अच्छे लग रहे हैं बैट्समैन। हो सकता है एक अच्छी पारी खेल जाए, ट्राइबल पे पिक रहेंगे ग्रैंड लीग में। फिंच कुछ अच्छी पारियाँ खेले, sixty eight, fifty, thirty seven run, but बाकी चार मैचेस में तो ये फ्लॉप भी हुए, तो ये थोड़ा सा देख के चलोगे। शॉन मार्श की बात करें तो अच्छी पारियाँ खेली, जैसे रिटर्न आए हैं twenty one, fifty seven, last match thirty nine run, तो अच्छे लगे हैं। निक मैडिसन कुछ ज़्यादा नहीं कर पाए, एक सिक्सटी सेवन की एक अच्छी पारी खेली, बट बाकी मैचेस में ये भी फ्लॉप है। सेम फॉर मैकेंजी हार्वे, जब ओपन कर रहे थे तब fifty six, seventy one, forty five, twenty three not out की कुछ पारियाँ खेली थी, बट जब से नंबर पाँच पे शिफ्ट हुए हैं बिल्कुल रन नहीं बने हैं। सैम हार्पर ने जब ओपन किया था फिफ्टी सेवन बनाए थे, बट बाकी ज़्यादा मैचेस में इन्होंने रन नहीं बना है, तो इनके साथ भी ये दिक्कत रही है। Will Sutherland थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेते हैं, केन रिचर्डसन थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेते हैं। बेंच पे पैटिंसन अवेलेबल नहीं है, जोनो मोरलो अवेलेबल है, बट मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे। प्रेस्टविज अवेलेबल है, विल सदरलैंड को ये रिप्लेस कर सकते हैं, देख के चलोगे। बाकी नबी और जेम्स सेमर दोनों अवेलेबल नहीं है। अब बॉलिंग में देखोगे जॉश लेलर अवेलेबल है, दो मैचेस खेले हैं, एक विकेट अब तक इनको मिली है। केन रिचर्डसन रेगुलर इन्होंने विकेट्स निकाले जब पहले बॉलिंग करते हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पिक बनते हैं, फिर आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो। बट अगर पहले बैटिंग कर जाते हो या फिर सेकंड बॉलिंग जब रेनेगेट्स करती है तो इनका थोड़ा वैल्यू कम हो जाता है, तो ये थोड़ा सा पॉइंट नोट करके चलना। और वैसे तो अगर देखो सिर्फ एक ही मैच है जहाँ गया था जहाँ पे विकेट नहीं मिली थी, अदरवाइज इन्होंने हर मैच में ना दो दो तीन तीन चार चार विकेट्स निकाली है। जैक इवंस दो मैच खेले, एक ही विकेट निकाला, पिछले मैच में खेले नहीं थे। जहीर खान कंसिस्टेंटली इन्होंने सारे मैचेस खेले हैं और ठीक ठाक परफॉर्मेंस इन्होंने दिया है। तीन चार मैचेस में विकेट्स नहीं थी, बट बाकी सारे मैचेस में विकेट्स है, अच्छे पिक रहे हैं। नबी अवेलेबल नहीं है, Nick Maddinson part time bowler है। लास्ट टाइम जब स्टार्स के सामने इनका मैच हुआ था, तीन विकेट्स निक मैडिनसन ने निकाले, तो ये थोड़ा देख के चलोगे, तीन विकेट्स ले गए थे। Will Sutherland पिछले दो मैचेस में दो विकेट निकाल चुके हैं और देखोगे तो टोटल पाँच विकेट्स इन्होंने निकाली है, बहुत अच्छा नहीं किया है, बट ठीक है, रो, रोटेट करके चल सकते हो अपने ग्रैंड लीग के Teams में। Will Prestwidge अगर खेलते हैं तो उनको भी रोटेट करके चल सकते हो। कैमरन बॉयस का फर्स्ट मैच था, दो विकेट ले गए थे, एक अच्छे right arm leg break spinner अच्छा करते हैं और एक्सपीरियंसड है, देख के चलोगे आपके लिए फिर से इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हो, डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं, गेम चेंजिंग पिक बन सकते हैं। Pattinson not available, Topley available नहीं है, इनकी तरफ देखना नहीं है। जैक प्रेस्टविज अवेलेबल, पिछले दो मैचेस खेले नहीं है और टोटल चार मैचेस इस सीजन में खेले, तीन विकेट्स निकाली है, किसी भी मैच में पूरे चार ओवर नहीं डाले हैं, बट थोड़ी बहुत बैटिंग ये भी कर लेते हैं। हो सकता है आपको विल सदरलैंड को ये रिप्लेस करते हुए दिख जाए, ट्राइबल पिक रहेंगे।
अब दोस्तों चलते हैं स्टार्स पे। तो स्टार्स ने जीते हैं टोटल चार मैचेस, तो ठीक किया है, ठीक है। और अगर देखोगे तो करीबन इन्होंने लॉस किए हैं छः मैचेस, तो आउट ऑफ टेन मैचेस छः मैचेस हारे हैं, चार मैचेस ये लोग जीते हैं। अब देखो कुछ इस तरीके से इनका पूरा स्क्वाड अनाउंस हुआ है, करीबन ये स्क्वाड, ठीक है। ये जो नीचे के प्लेयर्स है ये सारे अवेलेबल नहीं है, इनकी तरफ नहीं देखना है, ऊपर के जो प्लेयर्स है वही अवेलेबल है। स्टॉइनिस ना पिछले दोनों मैचेस में भी अवेलेबल थे, बट बैक इंजरी की वजह से खेले नहीं थे। तो अगर इस मैच में फिट हो जाते हैं तो फिर आपको डायरेक्टली प्लेइंग इलेवन में खेलते हुए देखेंगे, फिर वो ओपन भी करेंगे, तो ये नोट करके चलोगे। वन मोर थिंग, इनके सबसे important bowler Nathan Coulter Nile available है। हैम इनको I think hamstring injury थी, बट अभी फिट है, स्क्वाड में अनाउंस भी है और आपको खेलते हुए दिख भी सकते हैं, ठीक है। तो ये चेंज आपको देखने को मिल सकता है। मार्कस स्टोइनिस अगर खेलते हैं तो मुझे लगता है कि निक लाकिन या फिर जो बर्न्स, इनमें से कोई एक ड्रॉप हो जाएगा। लास्ट मैच में ब्यू वेबस्टर ने ओपन किया था, जो क्लार्क I think injured हुए थे, माइट भी ब्यू वेबस्टर ने ओपन किया था और अच्छे रन भी बनाए थे। तो मुझे लगता है अगर मार्कस स्टोइनिस नहीं खेलते तो फिर जो क्लार्क और ब्यू वेबस्टर ये दोनों मेरे हिसाब से ओपन आपको करते हुए दिख सकते हैं। अगर स्टोइनिस खेलेंगे तो जो क्लार्क और स्टोइनिस ओपन करेंगे, ब्यू वेबस्टर आपको नीचे जाते हुए भी दिख सकती है, थोड़ा सा देख के चलना। अब देखो जो क्लार्क का फॉर्म ज़बरदस्त रहा है, ठीक है, fifty two eighty five, fifty two eighty three, पिछले मैच में नंबर पाँच पे आए थे तो सेवनटीन ही बना पाए थे, बट इन्होंने कंसिस्टेंटली रन बनाए। स्टार्टिंग के पाँच मैचेस में फ्लॉप थे, फिर इन्होंने रन बनाए। क्लिंट इंसली पे मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे। मार्कस स्टोइनिस अगर अवेलेबल, मतलब अवेलेबल तो है, देखने लायक बनेगा कि फिट हो चुके हैं या नहीं हो चुके हैं, बट इनका फॉर्म उतना अच्छा देखने को मिला नहीं था, बट गैप के बाद आ रहे हैं और आपको पता है जब गैप मिलता है तो कोई भी प्लेयर एक तो ख़राब होगा तो अच्छा करने लगेगा, और अगर अच्छा कर रहा होगा तो फिर ख़राब करने लग जाता है। तो मार्कस स्टोइनिस उतना अच्छा कर नहीं रहे थे और अगर गैप के बाद आ रहे हैं तो आपके लिए बहुत अच्छे पीक है। निक लाकिन उतना अच्छा इन्होंने किया नहीं है, तो ऑनेस्टली मैं आपको स्मॉल लीग में तो वैसे ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा, रिस्क लेके ले सकते हो, बट ग्रैंड लीग में मेनली फोकस करके चलोगे। अच्छे प्लेयर है बट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है। मैक्सवेल सेम हंड्रेड लगा चुके इस सीजन में, but still he is total out of form, मतलब बिल्कुल ही रन नहीं बने हैं। Twelve two four seven five जब से हंड्रेड लगाया उसके अगले चार पांच मैचेस टोटल फ्लॉप थे, ये थोड़ा देख के चलोगे। और आपको पता है जिस क्वालिटी के प्लेयर जब चलते लंबा चलते और मतलब पूरा गेम चेंज कर देते हैं। जो बन से इनके रन नहीं बने हैं, हिल्टन कार्टराइट ने एक्चुअली रन बनाए हैं और ठीक है आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक है, नंबर पाँच पे आते तो यही थोड़ा सा सोचने लायक बनता है, बट स्टिल इनको बैटिंग मिल जाती है। ब्यू वेबस्टर जब नंबर नीचे बैटिंग करे थे तो रन नहीं बने और ओपन किया था पिछले मैच में 63 बना हुआ है। एक्चुअली एक क्वालिटी बैटर है, इन्होंने सेकंड लास्ट सीजन में ना बहुत ही अच्छा किया था नंबर पाँच पे, बट लास्ट सीजन उतना अच्छा नहीं गया, ये सीजन भी उतना अच्छा नहीं गया, बट इस बार जब लास्ट मैच में ओपन किया था 63 बना गए थे। टॉम ओ'कोनेल मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे। सैम रेनबर्ड वगैरह कोई खेलने वाला यहाँ से मुझे लगता नहीं है, ठीक है, इनमें से कोई नहीं खेलेगा। अब बॉलिंग में देखो ब्रॉडी कोच, बॉलिंग इन्होंने अच्छी करी, पिछले मैच में सिर्फ एक ही ओवर डाला था बट ओवरऑल बॉलिंग अच्छी करी है। हरीश रऊफ ऑब्वियसली इनके मेन डेथ बॉलर है, सेवन विकेट्स निकाल चुके हैं। खई सेमत इन्होंने कंसिस्टेंटली अच्छा किया, जरूर पिछले मैच में इनको चार ओवर में चालीस रन पड़ गए थे, बट बाकी सारे मैचेस में उन्होंने विकेट्स निकाली है। जैम्पा जब से रिटर्न आए अच्छा किया है, तीन विकेट से पिछले दो मैचेस में, ठीक है, तो थोड़ा सा देख के चलोगे। सैम रेनबर्ड है, चार ओवर खेले डाले थे पिछले मैच में, बट कोई विकेट नहीं मिला था, इस मैच में ड्रॉप होने के पूरे चांसेस है। ग्लेन मैक्सवेल की अगर बात करें तो part time bowler last match में इन्होंने कोई ओवर डाला नहीं था, बट दो विकेट अब तक निकाल चुके हैं। क्लीन इसलिए में मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे, हिल्टन कार्टराइट मेरे हिसाब से बॉलिंग नहीं करेंगे। कुल्टर नाइल की बात कर लेते हैं तो स्टार्टिंग के कुछ मैचेस कुल्टर नाइल खेले थे, पाँच मैचेस खेले थे और पाँच मैचेस में देखोगे तो उन्होंने निकाली थी सात विकेट्स, तो समझ सकते हो कितनी इंपॉर्टेंट ये पिक रहने वाले हैं। तो दोस्तों चलते हैं एक्सचेंज ट्वेंटी टू पे और बाई सेल के कुछ पिक्स चेक कर लेते हैं कि कोई अच्छा पिक है या नहीं है। तो अगर देखोगे तो यहाँ से मुझे एक पिक लग रहा है ब्रॉडी कोच, इनके एक दो शेयर ले सकते हो ट्वेंटी में, एक विकेट मिल जाता है तो आपको ट्वेंटी रुपीज़ आपके रिटर्न मिल जाएंगे। एक दो कैच पकड़ लेते हैं तो फिर आपको प्रॉफिट मिल जाएगा, दो विकेट ले गए तो फिर बात ही खत्म, आपका डबल प्रॉफिट हो जाएगा, ठीक है। उसके अगर देखोगे तो थोड़ा नीचे आओगे तो आपको मिलेंगे जहीर खान, इनका बाय रेट सिर्फ ट्वेंटी वन है, ठीक है। और गलती से दो विकेट मिल गए, वैसे बॉलिंग उन्होंने अच्छी करी है, तो अगर दो विकेट लेते तो आपको डबल का प्रॉफिट देके जाएंगे। तो एक है काउच और एक है जहीर खान, इन दोनों पे आप लोग ट्राई कर सकते हैं, एक दो शेयर इनका बाय आप लोग डेफिनेटली कर सकते हो। अब दोस्तों प्रीमियम मल्टीबैगर में देखोगे तो आपको मिलेंगे जो क्लार्क जो ओपन करेंगे और मैक्सिमम लोग इन इनमें ही इन्वेस्ट करने वाले because उन्होंने अच्छे रन बनाए हैं। मैक्सवेल का उतना अच्छा फॉर्म नहीं, एरन फिंच का उतना अच्छा फॉर्म नहीं, शॉन मार्श ने रन बनाए जरूर है बट ठीक पिक रहेंगे। तो अगर आप चाहो तो जिस पे भी आपकी गट फीलिंग आ रही है उस पर आप लोग इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। दोस्तों बनाते हैं स्मॉल लीग की टीम। विकेट कीपर सेक्शन देखोगे तो Joe Clarke wicket keeping plus open करेंगे, Sam Harper wicket keeping plus middle order में बैटिंग करेंगे। पीटर नेविल सेब कोच अवेलेबल नहीं है, पैट्रिक रोवे अवेलेबल जरूर है बट मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे। अभी के लिए हम लोग जो क्लार्क को ही लेते हैं because Sam Harper की बैटिंग ऑर्डर नीचे है। अब चलते बैटिंग सेक्शन में, शॉन मार्श लेके चलेंगे, वन डाउन या फिर टू डाउन आएंगे, मोस्टली वन डाउन आएंगे और इन्होंने रन बनाए हैं, ठीक है। तीन चार ही मैचेस खेले बट अच्छे खासे पॉइंट दे चुके हैं अब तक। हिल्टन कार्टराइट पब्लिक लेके आएगी, नंबर पाँच पे बैटिंग कर रहे हैं बट इन्होंने रन बनाए हैं, इनको बैटिंग मिल जाती है ऑलमोस्ट हर मैच में, ये देख के चलोगे। फिंच आपको पता है स्ट्रगल करे, रन इनके ज़्यादा बने नहीं है, तो ये थोड़ा सा देख के चलना। हो सकता है इस मैच में आपको रन बनाते हुए दिखे बट मेलबर्न स्टार्स की ना बॉलिंग अच्छी लग रही है जो इनको परेशान कर सकती है, तो ये थोड़ा सा देख के चलोगे। उसके बाद मैकेंजी हावे है, इनकी बैटिंग ऑर्डर नीचे जा चुकी है। निक लाकिन वन डाउन आएंगे या फिर टू डाउन आएंगे, अगर खेलते स्मॉल लीग में बहुत रिकमेंड नहीं करूंगा, फिर भी अपने ग्रैंड लीग के Teams में डेफिनेटली रोटेट करना because जब चलेंगे तीस चालीस रन बना के आपको दे सकते हैं। Burns is very good player but इनका फॉर्म उतना अच्छा है नहीं, प्लस बैटिंग ऑर्डर नीचे रहेगी। जैक फ्रेजर ये ओपन कर सकते हैं किसके साथ, एरन फिंच के साथ, और ये आपके लिए बहुत अच्छे पिक बन सकते हैं, गेम चेंजिंग पिक बन सकते हैं अगर आप इनको ट्राई करना चाहते हो। ग्रैंड लीग में तो डेफिनेटली ट्राई करना है, स्मॉल लीग में रिस्क लेके ले सकते हो। लास्ट मैच में मैंने लिया था, जो मेलबर्न रेनेगेड्स का लास्ट मैच था, इनको मैंने लिया था, किसके जगह पे लिया था, एरन फिंच को ड्रॉप करके हम लोगों ने लिए थे, आ, लिया था जैक फ्रेजर को। वैसे दोनों ने रन नहीं बनाए थे बट फ्रेजर ने कैचेस से इतने पॉइंट दे दिए थे कि फिंच से ज़्यादा पॉइंट दे के थे और वहाँ पे बेनिफिट देके गए थे, तो थोड़ा देख के चलोगे। If Stoinis is available, मतलब अवेलेबल तो है बट अगर प्लेइंग में दिखेंगे तो फिर डेफिनेट पिक है, फिर इनको तो लेके ही चलना पड़ेगा, ठीक है, because ये ओपन करते हैं, बॉलिंग मेरे हिसाब से नहीं करेंगे, ओपन करेंगे और रन बनाते हुए दिख सकते, गेम चेंजिंग पिक बन सकते, ग्रैंड लीग कैप्टन आपके होने चाहिए। बाकी और मुझे यहाँ से कोई खेलता हुआ नहीं दिखता है, ठीक है।
अब दो बैटर्स लेने हैं, एक तो फिंच ले लो, ठीक है, क्योंकि देखो फॉर्म उतना अच्छा नहीं, बट स्टिल सेफ पी के पब्लिक लेके आएगी और हिट और मिस है, कुछ टीम्स में ड्रॉप करके चलो, कुछ टीम्स में लेके भी चलो। थर्ड बैटर अगर मार्कस स्टोइनिस खेलते हैं तो मैं मार्कस स्टोइनिस को ले लूँगा, ठीक है, या तो फिर हिल्टन कार्टराइट को अभी के लिए हम लोग लेके चलते हैं, ये सेफ ऑप्शन है। लेना जरूर चाहता हूँ मैं फिंच के जगह पे कोई और, बट ऐसा कोई बहुत अच्छा पिक नहीं मिल रहा है। मार्कस स्टोइनिस खेलेंगे तो हम लोग फिंच को ड्रॉप करके फिर हिल्टन कार्टराइट को ड्रॉप करके डायरेक्टली मार्कस स्टोइनिस को ले लेंगे, ठीक है। अब चलते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। निक मैडिसन एक अच्छे पिक है, बॉलिंग के साथ बैटिंग देंगे। लास्ट टाइम स्टार्स के तीन विकेट्स उन्होंने निकाली थी, तो अच्छे पिक है। मैक्सवेल का फॉर्म उतना अच्छा नहीं, रन इनके बने नहीं है, ठीक है, ला, लास्ट फोर और फाइव मैचेस टोटल फ्लॉप है, बट स्टिल जिस टाइप के प्लेयर है भैया लेके चलना पड़ेगा। ब्यू वेबस्टर अगर फिर से ओपन करते हैं, अगर फिर से ओपन करें या फिर नंबर तीन पे भी आते हैं ना, तो भैया मैं लेके चलूँगा और मेरे क्रेडिट्स भी मैनेज करके देंगे, तो ये थोड़ा सा देख के चलना, ठीक है। और पिछले मैच में एक ओवर भी डाला था, कुछ ज़्यादा नहीं किया था, बट बैटिंग से मोस्टली इन पे फोकस करो, अगर टॉप ऑर्डर में दिखे ना बहुत सॉलिड पिक बनेंगे। सर लाइन रिकमेंड नहीं करूँगा, कोई और मैं यहाँ से रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। अब चलते बॉलिंग सेक्शन में। केन रिचर्डसन एक अच्छे पिक, डेफिनेट पिक। हरिस रऊफ जिस तरीके से बॉलिंग कर रही है ये भी एक अच्छे पिक है। जैम्पा और खईस अहमद दोनों को एक साथ ले सकते हो, दोनों में से कोई एक ले सकते हो, ये आपका कॉल रहेगा। बट उससे पहले मैं यहाँ पे ले रहा हूँ नेथन कुल्टर नाइल को। खेलने वाले हैं, जरूर इनका सिलेक्शन कम है, बट ये खेलेंगे, डेफिनेट खेलेंगे ऐसा लग रहा है, स्क्वाड में अनाउंस्ड है, तो हम लोग लेके ही चलने वाले हैं। अब हमें और दो प्लेयर्स लेने हैं, ठीक है। नीचे से कोई और मैं रिकमेंड करूंगा नहीं, जैक प्रेस्टविज अवेलेबल है, हो सकता है आपको खेलते हुए दिख जाए। जैक इवंस अवेलेबल है, बट मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे, तो यहाँ से और कोई रिकमेंड मैं नहीं करने वाला। दो प्लेयर्स और लेने हैं जिसमें आप एडम जंपर और खईस अहमद, इन दोनों में से कोई एक ले लो, जो भी आपकी चॉइस रहेगी दोनों में से कोई एक ले लो। जैम्पा का फॉर्म अच्छा देखने को मिला है, रिटर्न आए हैं, बट देख के चलोगे दोनों में थोड़ा कंफ्यूज हो कि दोनों में से एक्चुअली किससे उठाओ, because दोनों quality right arm leg break spinner से दोनों विकेट टेकिंग ऑप्शन है, किसी को भी विकेट मिल सकती है। अभी के लिए जैम्पा को ले रहा हूँ, ठीक है। और अभी बचते सिर्फ आठ ही क्रेडिट्स, यहाँ पे दिक्कत आने वाली मेरे भाई, because आठ क्रेडिट्स के साथ अगर प्रेस्टविज खेलते हैं तो प्रेस्टविज को आप उठा सकते हो। अगर बी वेबस्टर खेल खेलेंगे जरूर, बट अगर टॉप ऑर्डर में दिखेंगे तो बी वेबस्टर के साथ आप लोग क्रेडिट्स मैनेज कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन में जैक फ्रेजर जो ओपन करेंगे फिंच के साथ, इनके साथ आप लोग क्रेडिट्स मैनेज कर सकते हो, या फिर और कोई ऑप्शन आपके पास है नहीं, ठीक है। ये दिक्कत आने वाली क्रेडिट्स के साथ, तो इस सिचुएशन में आप क्या कर सकते हो, फिंच को ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, या तो फिर आप क्या सकते हो हिल्टन कार्टराइट को ड्रॉप करके निक लार्किन ले लो। 8.5 क्रेडिट्स आपके बन जाते हैं, उसके बाद आपको कौन मिल सकते हैं, यहाँ पे आपको मिल सकते हैं जॉश लेलर फ्रॉम रेनेगेट्स, और आपको मिलेंगे जहीर खान और या फिर कैमरन बॉयस, जो आप लेना चाहते हो, इवन ब्रॉडी काउच, जो भी आप लेना चाहते हो आप यहाँ से उठा सकते हो, ये आपका ऊपर डिपेंड रहेगा। तो क्रेडिट्स मैनेज करने के लिए आपको कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। हो सकता है फिंच को ही ड्रॉप कर दो फाइनल टीम में, ये चेंज मैं कर सकता हूँ, बट अभी के लिए हिल्टन कार्टराइट को ड्रॉप करके निक लार्किन लेते हैं। और बॉलिंग सेक्शन में थोड़ा सा कन्फ्यूज हूँ, फिर लेलर को ले लूँ, काउच को ले लूँ, या फिर जहीर खान, कैमरन बॉयस, किसे ले ना है, थोड़ा सा कन्फ्यूजन है अभी के लिए। अभी के लिए हम लोग जॉश लेलर को लेते हैं और कुछ इस तरीके से हमारी टीम बनाते हैं।
दोस्तों जैसे आपको पता ही है, आप मुझे अच्छे से फॉलो कर रहे हो तो आपको मैं हमेशा एक बात बताता हूँ कि मेलबर्न रेनेगेड्स, मेलबर्न स्टार्स, इनके जब मैचेस होते हैं ना तो ये बहुत ज़्यादा रिस्की मैच होते हैं, हाई रिस्की मैचेस होते हैं। तो इन्वेस्टमेंट भी आपको बहुत केयरफुली और लिमिट में ही करनी होती है, because दोनों टीम्स ना अनप्रेडिक्टेबल टीम्स है। ये जब खेलती है अच्छा करेगी तो बहुत अच्छा करेगी, ख़राब करेगी तो बहुत ही ख़राब करेगी। तो ये थोड़ा सा देख के चलो, अभी दोनों टीम टीम्स के बीच में मैच है तो ये और ज़्यादा रिस्की बन जाता है। बट स्टिल हम लोग कवर कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट थोड़ा स्मॉल रखोगे, ग्रैंड लीग में मेनली फोकस करोगे, जो डिफरेंशियल प्लेयर्स है उनमें इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश जरूर करोगे। अब बात आती है कैप्टन वाइस कैप्टनसी की, ठीक है। पब्लिक आ रही है मैक्सवेल के साथ, निक मैडिसन के साथ, केन रिचर्डसन के साथ, थोड़ा सा ये देख के चलोगे, इवन हरीश रॉफ के साथ, ठीक है। तो ये तीन चार प्लेयर्स है, इवन जो क्लार्क, जिस तरीके से जो क्लार्क ने कंसिस्टेंटली रन बनाए हैं तो इन कुछ प्लेयर्स के साथ पब्लिक आ सकती है, किसी के साथ भी आ सकती है। अगर रेनेगेड्स पहले बॉलिंग करेगी तो हम लोग केन रिचर्डसन को वाइस कैप्टनसी दे के चल सकते हैं, ठीक है। ये चेंज हम लोग कर सकते हैं, बट कैप्टनसी किसे दिया जाए, मैक्सवेल भैया उतना अच्छा मतलब कॉन्फिडेंस ये देते नहीं है, तो हम लोग क्या करते हैं अभी के लिए वीसी देते हैं केन रिचर्डसन को, कैप्टनसी दे रहे हैं नेथन कुल्टर नाइल को। तो ये अभी के लिए हो गए मेरे captain vice captain, but high risk captain vice captain. अगर आपको सेफ जाना है, मैक्सवेल, निक मैडिसन, जो क्लार्क, इनके साथ आप लोग जा सकते हो, बट अभी लिए कैप्टन, अभी के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन यही दोनों मेरे लिए रहने वाले हैं। और ये टीम आप लोग ग्रैंड लीग में भी लगा सकते हो, जिस तरीके से कैप्टन वाइस कैप्टन है ये टीम आप लोग ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर सकते हो। और बॉलर्स पे मेनली फोकस करके चलोगे, बॉलर्स आपको इस मैच में विन करवाते हुए दिख सकते हैं। बाकी दोस्तों Final Updates के लिए Telegram Channel से जुड़ जाओ, Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिले जाएगी। Thank you so much guys for watching.